हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। तो चलिए NCERT Class 12 math को आगे कंटिन्यू करेंगे और आज हम लोग integration में डेफिनेट integration का देखेंगे एक्सरसाइज 7.8। ठीक है, तो अब देखो आपने पूरा इंडेफिनिट integration पढ़ लिया है और उसमें सारे काइंड्स और स्पेशल फॉर्म्स आपने देखा हुआ है, तो आपको अब integration बहुत अच्छे से आता है। तो अब टाइम है अपने integration को स्पीड देने का, ठीक है, कि आप कितना स्पीड और एक्यूरेसी के साथ में काम कर सकते हैं। तो आपके पास में चैप्टर आ रहा है 7.8 और फिर आपको आएगा 7.9। ठीक है, ये दोनों देखिए डेफिनेट integration जरूर है, बट कह सकते हैं ना कि आपका जो इंडेफिनिट पढ़ा हुआ है उसका एक तरह से रिवीजन है, practice set है कि आप कितना अच्छा से कर सकते हो। क्योंकि आपको यहाँ पे जो लिमिट्स डालने हैं तो वो बस आपको लास्ट में डालना है, और एक्चुअली जो डेफिनेट integration का जो प्रॉपर्टीज़ है जो कि integration को बहुत शॉर्ट करता है और वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो आपको आएगा 7.10 में। ठीक है, तो ये दो, ये जो आपके पास में दो चैप्टर अभी है 7.8 और 7.9, ये जस्ट आपके लिए एक practice set है कि आपने जो डिफरेंट integration पढ़ा हुआ है, तो अब आपको ये पहले देखना है कि कौन सा integration हम लोग कितना फास्ट कर सकते हैं। ठीक है, और चूंकि ये देखो अब आपको लिमिट दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जब हम लोग डेफिनेट integration करते हैं तो integration ही होता है, बट उसमें दो लिमिट दिया रहता है। इसको हम लोग बोलते हैं लोअर लिमिट, इसको हम लोग बोलते हैं अपर लिमिट, एक नीचे एक ऊपर। नीचे वाले को बोला जाता है लोअर लिमिट, ऊपर वाले को अपर लिमिट। ठीक है, तो हर जगह अब आपको लिमिट दिया हुआ है, तो अब आपको विद इन द लिमिट काम करना है। तो इसका बेनिफिट ये है कि चाहे अब आप कोई, कोई भी मेथड अपनाइए, क्योंकि आपको लिमिट दे रखा है ना, तो आपको वैल्यू हमेशा सेम मिलेगा। ठीक है, अब आपका आंसर जो है वो डिफरेंट नहीं आएगा, चाहे आप किसी भी मेथड से जाइए, क्योंकि अब आपको विद इन द लिमिट काम करना है। तो याद रखो कि डेफिनेट integration में करते क्या है, जैसे मान लीजिए क्या कोई फंक्शन आपको दे रखा है, ठीक है, और उस फंक्शन का हमको करना है integration. तो मैंने integration किया तो मान लीजिए उसका वैल्यू क्या आया, एफ एक्स आया। ठीक है, तो अब जब लिमिट आपको दिया रहेगा ए टू बी मान लो दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, आपको काम सब पहले जैसा करना है, बस ये ए से बी जो लिमिट आपको दिया हुआ है ये आप लास्टली ऐसे रखेंगे कि लोअर लिमिट ए है और अपर लिमिट बी है। ठीक है, और बारी बारी से पहले आप बी का वैल्यू डालेंगे एक्स के प्लेस पे, तो पहले बी का डालेंगे तो ये बन जाएगा एफ बी, ओके, फिर बीच में माइनस लगाइएगा, फिर ए का वैल्यू डालिएगा तो ये बन जाएगा आपका एफ ए। तो अब जो आपका डेफिनेट integration है उसका आंसर इस तरीके से एक कांस्टेंट वैल्यू आएगा, ठीक है, अंडर द गिवन लिमिट। तो कांस्टेंट वैल्यू आएगा तो ये एक फिक्स आंसर होगा। तो अब आप चाहे किसी भी मेथड से बनाओ, आप सेम आंसर पे पहुंचोगे। तो आपका जांच इस पे है ना कि आप कौन सा मेथड, मेथड अप्लाई करते हैं। ठीक है, अब देखो कुछ आपको शुरू में तो बिल्कुल बेसिक और लॉलीपॉप क्वेश्चन मिल रहा है, जो कि आप एक ही मेथड है, सिंपल सा मेथड, सिंपल integration है उसका, वो तो आप वैसे ही करोगे। लेकिन जहाँ पे इस तरह का integration आएगा, जहाँ पे आपको दिमाग लगाना है, तो आपको मैं सलाह दूंगा कि आप फास्टेस्ट जो मेरा तरीका बताया हुआ है, ठीक है, जो मैंने पूरे आपको इंडेफिनिट integration में सिखाया है, तो अब वो जलवा दिखाने का टाइम आ गया है, ठीक है। तो तैयार हो जाइए और बनाना शुरू कीजिए, और रहा सहा कसर जो है वो आपको प्रैक्टिस से निकल जाएगा, और नहीं बनता तो फिर आप मेरा आंसर देखिएगा मैं कैसे कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन देख लो, आपको आइडिया हो जाएगा। जैसे देखो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे हमको जो वैल्यू निकालना है वो इसका निकालना है, ठीक है। तरीका क्या होगा, तो फर्स्ट को मैं यहीं पे बना देता हूँ, I is equal to ऐसे लिखिएगा, क्या है जी आपको दिया हुआ है minus one to one x plus one d x, ठीक है। तो हमको अभी लिमिट्स का काम नहीं होता शुरू में, शुरू में आप डायरेक्टली integration कीजिए। तो x का क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू, ठीक है। वन का क्या हो जाएगा, x, ये आपका integration हो गया, ओके। यहाँ पे आपको सी नहीं लगाना है, इसलिए कि मैंने आपको बताया कि आंसर हमेशा सेम आएगा, तो कोई आंसर का गैप नहीं है, इसलिए हम लोग कांस्टेंट सी नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो आपका ये integration हो गया। अब आप लिमिट को ऐसे लिखिए कि आपका लोअर लिमिट माइनस वन था और अपर लिमिट आपका वन था। अब आप मोहब्बत से क्या करेंगे ना, दोनों लिमिट को डालेंगे, ठीक है। पहले हम लोग डालेंगे अप, अपर लिमिट, तो पहले वन डालेंगे, तो जहाँ जहाँ भी एक्स है वहाँ पे वन डालिए, तो क्या हो जाएगा, ये वन बाई टू हो जाएगा और प्लस ये वन हो गया, ठीक है। तो पूरे फंक्शन में वन डाल दिए, फिर बीच में लगाना है माइनस, और अब आपको डालना है नीचे का लिमिट, तो माइनस वन डालेंगे, तो माइनस वन का स्क्वायर भी वन होगा, तो वन बाई टू ही आएगा, ठीक है। और ये आपका आ जाएगा माइनस वन, देख रहे हैं ना। तो ये आपको फॉलो करना है कि पहले अपर लिमिट डालेंगे तो पूरा वैल्यू निकालेंगे, बीच में माइनस, फिर लोअर लिमिट डालेंगे और दोनों को सोल्व करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे one by two, one by two आपका कैंसिल हो जाएगा और वन प्लस वन आपका टू जो है यहाँ पे आंसर आ रहा है, ठीक है। और ये आंसर अब आपका फिक्स आंसर है इस लिमिट में। तो फंक्शन और जो दिया हुआ लिमिट है बस उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। आप कोई भी मेथड लगाओगे तो आपका यही आंसर आना चाहिए। क्लियर है? चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर टू। तो टू को यहाँ पे बना देते हैं, ठीक है, ये तो वन हो गया, टू अब डायरेक्टली कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये integration पूरा दिया ही हुआ है। तो वन बाई एक्स का integration क्या होता है जी, लॉग एक्स होता है, ठीक है, लॉग एक्स। और लिमिट क्या दिया हुआ है, लिमिट दिया हुआ है आपको दो से थ्री। पहले लोअर लिखते हैं फिर अपर लिखते हैं, ठीक है, तरीका यही है बोलने का, टू से टू से थ्री बोलेंगे, ओके। अब जो आपका तो integration हो चुका है, तो आप लिमिट डालिए तो हो जाएगा ये लॉग थ्री, पहले ऊपर का लिमिट डालेंगे फिर माइनस नीचे का डालेंगे तो लॉग टू, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। इसको आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो लॉग थ्री बाई टू, ओके। तो ये आपका आंसर हो गया।
Log one point five, okay. अच्छा, अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे देखो, तो कुछ करना नहीं है, सिंपली इसका आंसर आप लिखोगे यहीं पे। हाँ, क्वेश्चन नंबर थ्री का क्या हो जाएगा आंसर, तो फोर कांस्टेंट है, एक्स थ्री का integration क्या होता है एक्स फोर बाई फोर, ठीक है, माइनस फाइव कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा x cube by three, okay, plus six constant है, एक्स का क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू। आपका ये नाइन डी एक्स, तो इसका क्या हो जाएगा ओनली नाइन एक्स होगा, ठीक है। अब आपको बस यहाँ पे लिमिट पुटअप करना है, तो लोअर लिमिट क्या है वन है और अपर लिमिट क्या है टू है, ठीक है। अब आपका यहाँ पर लिमिट जो पुट करने का तरीका है वो चाहो तो पूरे में एक बार टू पुट कर दो और फिर माइनस करके वन पुट करो, एक तरीका तो ये है। और दूसरा देखो ऐसा आप कर सकते हैं कि फोर फोर को कट कर दिया, ठीक है, एक्स फोर पे पहले पुटअप करेंगे तो क्या होगा टू का पावर फोर हो जाएगा, माइनस नीचे में वन का पावर फोर हो जाएगा, ठीक है, ओके क्लियर है। फिर माइनस फाइव बाई थ्री कीजिए और यहाँ पे एक्स का पावर थ्री पे पुट करेंगे तो क्या होगा टू का पावर थ्री होगा, फिर माइनस वन का पावर थ्री होगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं एक्स फोर के प्लेस पे पहले टू डाल दिए, फिर माइनस करके लोअर लिमिट डाल दिए, फिर यहाँ पे फाइव बाई थ्री को कांस्टेंट लिए, एक्स क्यूब के प्लेस पे पहले ऊपर का लिमिट टू डाले तो टू का पावर थ्री, फिर नीचे का डाल दिए तो माइनस वन का पावर थ्री, ओके। इस तरीके से आपको करना है। फिर यहाँ पे देखो टू थ्री जाइए कैंसिल हो जाएगा तो आपका बचेगा थ्री, और एक्स स्क्वायर के प्लेस पे पहले ऊपर का डालेंगे तो टू का स्क्वायर, फिर नीचे का डालेंगे तो वन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस नाइन एक्स में भी ऐसा ही डाल देना है। अब आप इसका आंसर निकाल लीजिए तो आंसर क्या आ जाएगा, तो आंसर हम लोगों का आ जाएगा, ठीक है, एक ही बार में लिख सकते हैं हम लोग। जैसे अभी देखो ये सिक्सटीन है माइनस वन क्या हो गया जी फिफ्टीन हो गया, माइनस फाइव बाई थ्री, यहाँ पे एट माइनस वन आपका सेवन हो गया, ठीक है, फिर प्लस थ्री इंटू यहाँ पे फोर माइनस वन थ्री हो गया, और यहाँ पे आपका नाइन इंटू वन नाइन ही हुआ, ओके। तो बस सिंप्लीफाई कर दीजिए इसको, देख लीजिए आपका क्या आंसर आता है। तो थोड़ा इसको और अच्छे से कर देंगे तो इस तरह से हो जाएगा, ये फिफ्टीन हो गया, ये नाइन और नाइन हो गया एटीन, एटीन और फिफ्टीन हो जाएगा थर्टी थ्री, ओके, और माइनस यहाँ पे हो जाएगा thirty five by three, okay. फिर आप यहाँ पे लिख करोगे तो हो जाएगा आपका ninety nine minus thirty five by three, इसका एलसीएम ले लीजिएगा तो नाइन फाइव फोर और सिक्सटी फोर बाई थ्री आपका यहाँ पे आंसर आ जा रहा है, क्लियर है। तो इस तरीके से आप इसको आसानी के साथ में बना सकते हैं, ओके। चलिए आगे बढ़िए। फिर देखो यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर आपका फोर है, कुछ करना नहीं है, सब सिंपल प्रैक्टिस है, ओके। जैसे साइन टू एक्स का integration क्या होगा, तो no doubt minus cos two x by two होगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे लिमिट क्या है जी, तो लिमिट है जीरो से पाई बाई फोर, तो यहाँ पे आप चाहो तो माइनस वन बाई टू को बाहर कर लो, ओके। अब बच गया कॉस टू एक्स, तो पहले ऊपर का लिमिट डालेंगे तो हो जाएगा cos two into pi by four, x के प्लेस पे डालना होता है वैल्यू, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आपको जो वैल्यू है वो एक्स के प्लेस पे डालना है, तो पाई बाई फोर, ठीक है। फिर माइनस, फिर जीरो डालेंगे तो क्या हो जाएगा कॉस जीरो हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे आपका ये पाई बाई टू आ गया, ओके। तो minus one by two, cos pi by two zero होता है और कॉस जीरो वन होता है, तो आपका वैल्यू फाइनली वन बाई टू आ रहा है, ठीक है।
तो मिलेगा आंसर, सारा ही आंसर आपको मिलेगा। आप इसको इस तरीके से मोहब्बत से प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए अगेन क्या है, कॉस टू एक्स है। कॉस टू एक्स का integration क्या होता है, इसका होता है sine two x by two होता है। ओके, तो लिमिट डालना है क्या हमको, जीरो से पाई बाई टू लिमिट डाल दीजिए। तो पहले डालेंगे वन बाई टू को बाहर कर लेते हैं, पहले डालेंगे पाई बाई टू, तो sine two into pi by two, ठीक है, और जीरो डालेंगे तो साइन जीरो हो जाएगा। अब देखिए टू टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आपका साइन पाई क्या होता है, जीरो होता है, और साइन जीरो भी जीरो होता है, तो ये आपका मोहब्बत से जीरो आ रहा है, इसका आंसर जीरो हो गया। क्लियर है? इसी तरीके से बनाना है, कुछ नहीं है, ठीक है। बिल्कुल अपने आप को तैयार कीजिए और वीडियो पॉज कीजिए और बनाना शुरू कीजिए। ये भी अगेन लॉलीपॉप है, ई एक्स का integration क्या होगा, ई एक्स होगा, ठीक है। लिमिट फोर टू फाइव डाल देंगे तो ई का पावर फाइव माइनस ई का पावर फोर, ये आपका आंसर हो गया। बस एक्स के प्लेस पे अपर लिमिट, फिर बीच में माइनस करके एक्स के प्लेस में लोअर लिमिट। यहाँ पे देखिए टेन एक्स का integration क्या होता है जी, तो ये हम लोगों को पता है क्या होता है, लॉग सेक एक्स होता है, ठीक है, लॉग सेक एक्स। और लिमिट क्या डालना है आपको, जीरो से पाई बाई फोर, ठीक है। तो हम डालेंगे, कैसे करेंगे, तो लॉग हो जाएगा आपका सेक पाई बाई फोर होगा पहले ऊपर लिमिट, ठीक है, फिर लोअर लिमिट डालोगे तो क्या हो जाएगा, लॉग सेक जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए log sec pi by four, तो सेक पाई बाई फोर क्या होता है, रूट टू होता है, और सेक जीरो क्या होता है, वन होता है, तो लॉग वन आपका जीरो होता है, ठीक है। तो हमारा ओनली लॉग रूट टू बचेगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा, इसलिए कि लॉग वन का वैल्यू क्या होता है जी, जीरो होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखो वैल्यू निकालना है आपको, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल मोहब्बत से आपका सारा काम होगा। इसको भी आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, लॉग टू का पावर वन बाई टू, तो पावर लॉग में आगे आ जाता है तो one by two log two भी लिख सकते हैं, बट कोई नहीं, लॉग रूट टू आपको ठीक लग रहा है, ठीक है। आगे बढ़िए, एट नंबर, एट नंबर में आप देखोगे यहाँ पे क्या है, कॉसेक एक्स है। कॉसेक एक्स का integration क्या होता है, तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि कॉसेक एक्स का integration होता है log cosec x minus cot x, ठीक है। क्या होता है जी, लॉग कॉसेक एक्स होता है माइनस कॉट एक्स, ये इसका फॉर्मूला है लॉग कॉसेक एक्स का, ठीक है। तो हमको इसमें सिंपली लिमिट पुटअप कर देना है पाई बाई सिक्स से पाई बाई फोर। पहले ऊपर का लिमिट डालेंगे तो क्या हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा लॉग, ओके। अच्छा ये टेन में भी होता है, टेन के फॉर्म में भी होता है, देख लीजिएगा आप, ठीक है। टेन वाला भी डाल सकते हो, कोई इशू नहीं, आंसर एक ही आएगा। तो चलो डालते हैं, तो कॉसेक पाई बाई फोर, पहले ऊपर का लिमिट डालेंगे तो कॉसेक पाई बाई फोर क्या होगा, root two minus cot pi by four क्या हो जाएगा, वन, तो ये हो गया, ठीक है, माइनस फिर लॉग नीचे का लिमिट डालेंगे तो cosec pi by six, cosec pi by six क्या होता है, टू होता है, और कॉट पाई बाई सिक्स ये क्या होता है, ये हम लोगों का रूट थ्री होता है, ठीक है। जाएगा, चाहे तो आप इसको log u minus log v है तो इसको लॉग you by we में लिख दीजिए, तो लॉग ऊपर में रूट टू माइनस वन ये यू हो जाएगा, नीचे में टू माइनस रूट थ्री ये आपका भी हो जाएगा। तो कैसे भी करके बस आपको वैल्यू निकाल देना है, ठीक है। अब देखो ये नाइन नंबर क्वेश्चन कैसे होगा, तो नाइन नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये एक्चुअली इसका integration क्या होता है, तो इसका integration पूरा होता है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है, हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आई क्या आ जाएगा आपका, साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। ओके, अब आपको लिमिट डालना है क्या, जीरो से वन, तो पहले आप वन डालोगे तो हो जाएगा आपका साइन इनवर्स वन हो जाएगा, और फिर जीरो डालेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स जीरो। ओके, अब साइन इनवर्स वन क्या होता है, तो ये पाई बाई टू होता है, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं इनवर्स फंक्शन में। और साइन इनवर्स जीरो जीरो होता है, तो फाइनली आपका पाई बाई टू यहाँ पे आंसर आ गया। तो ये कितना फास्ट होगा। और ये सब देखो काफ़ी छोटा छोटा टूल है जो आपको समझाया जा रहा है। एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन नहीं आता है, बहुत सिंपल है। क्वेश्चन आएगा तो आपका प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट integration से आएगा। तो एक्चुअली ये सब टर्म्स हैं जो आप यूज़ करोगे डे बाय डे लाइफ में, इसलिए आपको फैमिलियर किया जा रहा है, ठीक है। तो बहुत बड़ा लेंदी कुछ करने का जरूरत नहीं है, फार्मूला पुटअप करके लिमिट डाल के आंसर देख लेना है, ठीक है। टेन नंबर देखो यहाँ पे क्या है, टेन नंबर क्या हो जाएगा जी, इसका integration सिंपली होता है क्या, टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो जीरो से वन डाल दीजिए तो यहाँ पे आपका आ जाएगा टेन इनवर्स वन आएगा, माइनस क्या आएगा, टेन इनवर्स जीरो, ठीक है। अब देखो टेन इनवर्स वन क्या होता है, ये पाई बाई फोर होता है, और टेन इनवर्स जीरो क्या होता है, जीरो होता है। तो सिंपली यहाँ पे हमारा पाई बाई फोर आंसर आ रहा है। ओके, इसको देखो थ्री से टू है आपका। अच्छा ये भी इसे फॉर्मूला आपने बस याद किया हुआ है ना इंडेफिनिट integration में, क्या x square minus a square वाला क्या होता है, ये होता है one by two a log अंदर में x minus a by x plus a, ठीक है। तो यहाँ पे यही काम करना है, ए के प्लेस पे वन है, इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा one by two a one है और log x minus one by x plus one, ठीक है, ये आ गया। अब इसमें आपको लिमिट डाल देना है टू से थ्री, तो अगर मैं थ्री डालूंगा तो क्या हो जाएगा, तो one by two, one by two को बाहर कर देते हैं, ठीक है। तो लॉग अगर हम थ्री डालते हैं तो ये हो जाएगा ऊपर में टू, नीचे में फोर हो जाएगा, यानी टू बाई फोर आ रहा है, ठीक है। माइनस अगर टू डालते हैं तो क्या आता है, तो तो टू डालेंगे तो आ जाएगा वन बाई थ्री। ओके, तो ये हो गया। अब यही आपका आंसर हो जाएगा। थोड़ा इसको आप तरीके से लिखोगे तो ऐसे लिख दो, तो कि log u minus log v है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा लॉग you by we, तो यू आपका वन बाई टू है, इसको हम लोग कट करेंगे तो वन बाई टू आएगा, और भी आपका वन बाई थ्री है, ठीक है। तो फाइनली इसको आप ऐसे लिख दीजिए one by two log three by two, क्योंकि ये थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। ये कितना जल्दी आंसर आ रहा है, तो सिर्फ आपको आंसर लाना है इस तरीके से, सिंपल प्रैक्टिस वाला क्वेश्चन है। ट्वेल्व नंबर देखो, ठीक है, वीडियो पॉज करो, खुद से बनाओ, आप जब तक नहीं बनाएंगे ना आपका प्रैक्टिस नहीं होगा, ठीक है, और प्रैक्टिस होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉस स्क्वायर एक्स है ना, तो फॉर्मूला आपको पता है, ठीक है, क्या हो जाएगा I is equal to, इसको मैं ऐसे कर दूंगा जीरो से pi by two, okay. Square x का फॉर्मूला हम लोग अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे one plus cos two x by two, ठीक है। ये सब आपको पहले से पता है ना, अब ऐसा नहीं कि ये सब आपको लगे कि कैसे आ रहा है, पूरा हम लोग इंडेफिनिट में बात कर चुके हैं, तो भाई बस उसी का जस्ट यहाँ पे प्रैक्टिस हो रहा है।
अब क्या हो जाएगा आपका, ये वन बाई टू यहाँ पे आप बाहर कर सकते हो, ठीक है, और अंदर integration क्या आ जाएगा, तो वन का होगा सिंपली एक्स और कॉस टू एक्स का क्या हो जाएगा sine two x by two, ठीक है, ऐसे हो गया। यहाँ पे देखो ये फॉर्मूला अप्लाई किए हैं, हम लिख देते हैं कि अब ये सब आप देख लेना, ठीक है। टू कॉस स्क्वायर एक्स क्या होता है, one plus cos two x होता है। इस पर हम बहुत अच्छे से बात किए थे। अगर आप वन टू वन सारा इंडेफिनिट integration देखते हुए आए हैं तो ये सब आपके लिए जस्ट एक लॉलीपॉप है, मतलब देखा और अप्लाई कर दिया। तो यहाँ पे चूंकि ओनली कॉस स्क्वायर एक्स था तो कॉस स्क्वायर एक्स क्या हो जाएगा अब आपका one plus cos two x by two हो जाएगा, ठीक है। तो फिर वन का integration एक्स हो गया, कॉस टू एक्स का sine two x by two हो गया। अब सिंपल इसमें लिमिट डालना है जीरो से पाई बाई टू, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, तो वन बाई टू मेरा बाहर है, एक्स के प्लेस पे डालेंगे तो pi by two upper limit और माइनस जीरो, ठीक है, ऐसे हो जाएगा। प्लस यहाँ पे डालोगे तो वन बाई टू है, अगर साइन टू एक्स के प्लेस पे एक्स में हम पाई बाई टू डालेंगे तो ये आपका साइन पाई बचेगा, ठीक है, टू टू कट जाएगा, और माइनस जीरो डालेंगे तो साइन जीरो हो जाएगा, ओके। तो वैल्यू आ गया। देखो पहला वाला आपका बन जा रहा है पाई बाई फोर प्लस यहाँ पे one by two, one by two, one by four, sine pi भी जीरो, साइन जीरो भी जीरो, तो ये आपका पाई बाई फोर आएगा, ठीक है। और देखो इसमें आपको स्पीड पैदा करना है, मतलब मैं क्या बोलूँ कि अगर मैं देखूँ कहीं पे साइन टू एक्स और लिमिट देखूँ जीरो से पाई बाई टू, तो मैं बोल दूंगा कि ये जीरो हो जाएगा। क्यों? साइन पाई भी जीरो, साइन जीरो भी जीरो। इसी तरीके से कहीं आप देखो कॉस टू एक्स, ठीक है, और लिमिट आपने मान लो देख लिया है जीरो से पाई बाई फोर, या मान लो इस तरह से, ठीक है, जीरो से पाई बाई फोर नहीं, यहाँ पे आपका थ्री पाई बाई फोर लगा देते हैं, या यस पाई बाई फोर से थ्री पाई बाई फोर। तो आप इसमें देखोगे क्या कि कॉस जब हम लोग डालेंगे तो थ्री पाई बाई टू बनेगा तो वो जीरो होता है, फिर ये डालेंगे तो कॉस पाई बाई टू, तो ये सब आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि डायरेक्ट जीरो होता है। डाल के भी देख सकते हो, बट पता, आपको पता चल रहा है कि ऊपर से भी पाई बाई टू का मल्टीपल, नीचे से भी पाई बाई टू का मल्टीपल, जिस पे कॉस हमेशा जीरो होता है। इसी तरीके से यहाँ पे साइन में आप देख रहे थे साइन पाई साइन जीरो सब जीरो होता है, तो आपको जीरो ही मिलेगा, ठीक है। तो ये सब अंडरस्टैंडिंग आपको बढ़ाना है, थोड़ा आपको आपके अपने आप को फास्ट करना है, ये ध्यान देना है, ठीक है। इसी तरीके से देखो यहाँ पे थर्टीन नंबर है, तो थर्टीन नंबर में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो आप पढ़ चुके हैं, आप पढ़ के आ चुके हैं। मैं इसको सिंपली क्या लिखने वाला हूँ जी, मैं इसको सिंपली लिखने वाला हूँ d t by t one by two, okay. क्यों? तो आपको पता है कि हम लोग यहाँ पे क्या किए हैं, वन प्लस एक्स स्क्वायर को हम लोग यहाँ पे टी पुट किए हैं, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको टी पुट करोगे तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, टू एक्स डी एक्स हो जाएगा आपका, डी टी हो जाएगा। तो मेरे को ऊपर में चाहिए था एक्स डी एक्स, तो एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा, d t by two, okay. तो यहाँ पे वन बाई टू को बाहर कर दिए, ऊपर में डी टी हो गया, नीचे में टी हो गया। तो अब लेकिन आपका देखिए जब भी आप मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन लगाएंगे तो आपका लिमिट चेंज करेगा, ये आपको ध्यान देना है। So it is a important question.
अगर आप लगाते हो डी डी एल, जो मैंने आपको टेक्निक बताया था, ठीक है, ये सब आपने, ये सब मैंने डिस्कस किया हुआ है मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन में। तो यहाँ पे जैसे हम लोगों ने दूल्हा बनाया और वो पूरा बारात लेके गया, ठीक है, वो लॉजिक है। तो जहाँ आप ये काम करेंगे तो आपका लिमिट चेंज करेगा। पहले जो लिमिट था वो एक्स का दिया हुआ था, कि यहाँ से कितना से कितना, दो से तीन, और अब आपने टी का लिमिट लिया हुआ है, फंक्शन को टी में चेंज किया है, तो अब आपका लिमिट चेंज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ऐसे लिखेंगे वेन, क्या अगर x का वैल्यू हम पहले टू लें, लोअर लिमिट लें टू, तो टी का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो यहाँ से यहाँ पे आप डाल दो रिलेशन में, ठीक है। तो x का जगह पे टू पुटअप करोगे तो वन प्लस टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन प्लस फोर यानी फाइव। तो अगर x टू लेंगे तो टी फाइव होगा, ठीक है। एंड और अगर x में लेता हूँ अपर लिमिट, अपर लिमिट क्या है, थ्री है ना, अपर लिमिट है मेरा थ्री। अगर मैं x को लेता हूँ थ्री, ठीक है, तो t की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन प्लस थ्री का स्क्वायर यानी वन प्लस नाइन टेन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको काम करना है, ये आपको अच्छे से ध्यान दे करके रखना है कि अगर हम मेथड ऑफ, ऑफ सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो ये मेरा काम बढ़ेगा। मतलब आपने क्या पुटअप किया है वो देख लो, उसका बाराती आप ढूंढ लो, ठीक है, और लिमिट चेंज करो। तो अब चूंकि मेरा फंक्शन टी में आया है तो मेरा लिमिट क्या हो गया है जी, लोअर फाइव और अपर टेन। तो अब हम यहाँ पे फाइव से टेन लिखेंगे, ये आपको ध्यान देना है। अब बहुत छोटा सा चीज़ है, दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिएगा, हैबिटेट हो जाइएगा। तो अब देखो इसका वैल्यू आ गया क्या, वन बाई टू, ये होता है लॉग टी, लॉग टी होता है फाइव से टेन। अब आपको टी के जगह पे इसको रखने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने लिमिट डाल ही दिया है, ठीक है, लिमिट आपने चेंज कर दिया है, तो मेरा आंसर बस लिमिट से ही चलेगा। अब हमको वापसी वापस में ये रखने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, मोहब्बत से देखो यहाँ पे ये हो जाएगा, मैं इसको यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है, क्या हो जाएगा वन बाई टू लॉग, पहले टेन डालेंगे जी, ठीक है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा पहले लॉग टेन और फिर माइनस क्या आ जाएगा लॉग फाइव, ऐसे आ गया, ठीक है, इसका वैल्यू। अब इसको आप चाहो तो ऐसे कर सकते हो one by two log ten by five, ठीक है, log u minus log v क्या होता है, लॉग you by we होता है, तो ये आपका कट जाएगा, तो वन बाई टू और लॉग टू आ रहा है, मोहब्बत से ही आपका आंसर होगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये सब चीज़ें हम लोग पहले से करते आए हैं, जस्ट हमको यहाँ पे क्या हो रहा है, रिवीजन हो रहा है, सो मैं आपको बता रहा था। अगेन देखो, फिर आप यहाँ पे आप देखोगे वही चीज़ है, ठीक है, मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन वाला ही केस आ गया है। वीडियो पॉज कीजिए, बनाइए जैसे बनाते थे, सिर्फ लिमिट ही डालना है और तो कोई नया काम है नहीं। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कैसे करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ भी हम लोग पहले नीचे वाले को पुटअप कर देते हैं। अगर मैं यहाँ पे पुट करता हूँ क्या, five x square plus one को, इसको मैं पुट करता हूँ, मैंने इसको मैंने दूल्हा बना दिया, ठीक है। तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, डेरिवेटिव हो जाएगा टेन एक्स और साथ में डी एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, डी टी। अब आप देखिए, एकदम प्यार से देखिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है। मेरे को टेन एक्स, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं ऊपर में integration में अलग अलग कर देते हैं जी, ठीक है। जैसे जीरो से वन आ, टू को अलग करके मैं कर देता हूँ x d x divided by क्या, five x square plus one, ठीक है, और प्लस थ्री के साथ मैं अलग कर देता हूँ जीरो से वन, थ्री को बाहर कीजिए d x by five x square plus one, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो अब आपका काम यहाँ से इजी हो जाएगा। थोड़ा सा सजा रहे हैं इसको, मैं लिख देता हूँ रूट फाइव एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। क्यों लिख रहे हैं? ताकि ये x square plus a square का फॉर्म में चला जाए, और हम लोगों को इसका फॉर्मूला डायरेक्टली पता है कि x square plus a square क्या होता है जी, ये होता है one by a tan inverse x by a. तो फॉर्मूला अगर अभी तक याद नहीं किया तो भाई याद कर लो, बगैर फॉर्मूला के तो मजबूत नहीं होगा। तो अब देखिए आप यहाँ पे क्या हो गया, ये टू है, ठीक है, एक्स डी एक्स ये बाराती है ना, एक्स डी एक्स, तो एक्स डी एक्स मेरा क्या बन जाएगा, d t by ten, d t by ten, तो मैं वन बाई टेन को बाहर कर देता हूँ और ऊपर लिख देता हूँ डी टी, ठीक है, और नीचे आपने पूरा टी पुट पुटअप किया हुआ है, ओके। तो यहाँ से ये आ गया, लिमिट चेंज होगा, लिमिट चेंज कीजिए, तो लिमिट चेंज कर देते हैं, यहीं पे कर देते हैं, ठीक है। व्हेन टी का जब लोअर लिमिट हम लोग जीरो लेंगे, जीरो, ठीक है, सॉरी एक्स ना, एक्स ना दिया हुआ है, यस, तो अगर मैं एक्स को, एक्स चूंकि हमको पहले जीरो दिया हुआ है, अगर मेरा एक्स जीरो होता है तो टी क्या हो जाएगा, तो जीरो प्लस वन, वन हो जाएगा, ठीक है। और जब हम अपर लिमिट लेंगे वन, तो एक्स अगर वन लेंगे तो टी का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो फाइव प्लस वन सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अब मेरा लोअर लिमिट वन और अपर लिमिट सिक्स, तो ये हो जाएगा वन टू सिक्स, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा, जहाँ भी आप मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन करेंगे ये बेस्ट है कि आप वहाँ पे उसका लिमिट चेंज कर दीजिए, ओके, क्लियर है। चलो आगे बढ़ो, फिर क्या हो जाएगा जी, प्लस यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कीजिए ये वाला, तो वन बाई ए, तो ए के स्थान पे क्या है, वन है, ठीक है। फिर आपका टेन इनवर्स एक्स, एक्स के स्थान पे क्या है, रूट फाइव एक्स है, रूट फाइव एक्स, ओके, और बाई ए, तो ए आपका वन ही है। लेकिन ध्यान दीजिए चूंकि एक्स का मल्टीपल में रूट फाइव है तो ये रूट फाइव हमारा क्या आएगा, डिवाइड में आएगा, ये इसका बेसिक प्रॉपर्टी है integration का, ठीक है। अब इस पर लिमिट क्या लगाना है हमको, जीरो से वन, इसका लिमिट चेंज नहीं होगा क्योंकि आप यहाँ पे कुछ चेंजिंग नहीं किए हैं ना, ये एक्स में ही चल रहा है तो वही लिमिट रहेगा जो कि ओरिजिनल क्वेश्चन में था। लेकिन यहाँ पे क्यों चेंज हुआ, क्योंकि आपने एक्स वाले क्वेश्चन को टी के फॉर्म में चेंज किया, तो अब जो आपका नया फंक्शन टी आया है आपको उसका लिमिट निकालना पड़ेगा यूजिंग द गिवन इक्वेशन, ठीक है। तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है, छो-, छोटी सी चीज़ है, आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या हो गया, ये हो गया वन बाई फाइव, यहाँ पे हो जाएगा log t limit one two six, ठीक है, प्लस ये आपका थ्री बाई रूट फाइव, और लिमिट डाल देंगे तो पहले डाल देते हैं वन, तो टेन इनवर्स रूट फाइव बचेगा, फिर डाल देंगे जीरो तो क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है।
अब देखिए वैल्यू यहाँ पे क्या आ गया, तो वैल्यू यहाँ पे आ जा रहा है वन बाई फाइव, अंदर में log six minus log one, ठीक है, और plus three by root five, और यहाँ पे आपका टेन इनवर्स रूट फाइव, ठीक है। ये तो देखो चूंकि टेन इनवर्स जीरो आपका जीरो होता है तो ये पूरा हट जाएगा, लॉग वन भी आपका जीरो होता है, ठीक है, ये लॉग वन भी हमारा जीरो होता है। फाइनली जो आंसर बचेगा वो हो जाएगा मेरा one by five log six plus three by root five और आपका टेन इनवर्स रूट फाइव, ठीक है, यही आपका आंसर आएगा। तो ये कितना आसानी के साथ में आंसर आ रहा है, कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, सिंपल जो आप चीज़ पहले पढ़ करके आए हो उसी को आपको यूज़ करना है। तो चलिए वीडियो पॉज कीजिए और आगे के क्वेश्चन को भी आप ट्राई करते जाइए, ठीक है। फिर देखो ये जो फिफ्टीन नंबर है ये भी हम लोग उसी तरीके से बिल्कुल करेंगे, ठीक है। मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन का यूज़ करेंगे। तो चूँकि ई का पावर एक्स स्क्वायर है तो अगर मैं यहाँ पे पुटअप कर देता हूँ, ठीक है, क्या एक्स स्क्वायर को टी, तो इसको डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आ जाएगा आपका two x d x is equal to d t, okay. तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि एक्स डी एक्स मेरा क्या होगा, डी टी बाई टू होगा, ठीक है जी। तो ये मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन है कि मैंने इसको कह लो कि एक्स स्क्वायर को दूल्हा बनाया, तो ये पूरा एक्स डी एक्स क्या बन गया जी, इसका बाराती बन गया, ठीक है। एक्स डी एक्स का वैल्यू हमको मिल जा रहा है डी टी बाई टू। तो अब चूंकि फंक्शन आपका टी में आएगा तो हमको यहाँ पे लिमिट भी चेंज करना है, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे क्या, व्हेन एक्स इक्वल टू अगर मैं लेता हूँ लोअर लिमिट जीरो, ठीक है, तो क्या होगा, तो टी भी जीरो होगा, ओके। अच्छा, एंड यहीं पे कर लेते हैं ऊपर में, एंड एक्स इक्वल टू अगर मैं वन लेता हूँ तो टी का वैल्यू क्या होगा, तो टी भी आपका वन होगा, ठीक है। तो आ, हम लोग ये देख रहे हैं, यहाँ पे देन कर लीजिएगा, ठीक है, थोड़ा सा अच्छा लगेगा देखने में। तो आप ऐसे लिखिएगा when x equal to zero then t equal to zero, ठीक है, क्योंकि एक्स अगर जीरो होगा तो यहाँ पे पुटअप करेंगे तो टी भी जीरो हो जाएगा, और जब एक्स मेरा वन होगा, ठीक है, तो यहाँ पे भी देन लिख लीजिएगा, देन हो गया आपका क्या, देन आपका टी भी वन होगा, ठीक है, क्लियर है। तो लिमिट हमको मिल जा रहा है, लोअर लिमिट जीरो और अपर लिमिट वन मिल जा रहा है। देयरफॉर जो आपका integration है वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा simply zero to one, okay. E का पावर एक्स स्क्वायर था तो इसको हम लोग टी पुटअप किए तो ये टी हो गया। अब बाकी एक्स और डी एक्स ये मिलके क्या बन गया मेरा डी टी बाई टू, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए वन बाई टू को कांस्टेंट लीजिए, ई टी का integration क्या होगा जी, ई टी होगा, ओके। और लिमिट क्या है, लिमिट है मेरा जीरो से वन, इसको यहाँ पे डाल देंगे तो वन बाई टू, पहले ई का पावर वन डालेंगे फिर ई का पावर जीरो डाल देंगे, ठीक है। तो वैल्यू क्या आ जा रहा है, one by two e minus one आ जा रहा है, ओके। तो ई का पावर जीरो वन होता है तो देखो कितना सिंपल है, बहुत जल्दी इस तरह का क्वेश्चन आपसे बन जाएगा।
फिर देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सिक्सटीन नंबर। बस सिंपल प्रैक्टिस है, ये सब क्वेश्चन आप कर चुके हो, ठीक है। यहाँ पे हम लोग कैसे करेंगे, तो पहले फाइव को आप बाहर कीजिए मोहब्बत से, वन से टू है, एक्स स्क्वायर है और नीचे में क्या है, नीचे है आपका x square plus four x plus three, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन को हम लोग कैसे करते हैं, तो सिंपल सेटअप से बनाएंगे। एक तो पार्शियल फ्रैक्शन में आपने पढ़ा था कि आपको यहाँ पे डिवाइड करना पड़ेगा, बट उतना करने का जरूरत नहीं है, सिंपल अंडरस्टैंडिंग से काम करना भी मैंने आपको सिखाया है। तो मैं यहाँ पे plus four x plus three कर देता हूँ, ठीक है, अपने मर्जी से। तो इससे ये होगा कि ऊपर नीचे का फैक्टर सेम हो जाएगा। तो हम लोग फिर माइनस कर देंगे यहाँ पे क्या, फोर एक्स प्लस थ्री, ठीक है जी, ओके। इससे करने से क्या होगा, आपका फोर एक्स फोर एक्स और थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो आपको ओनली एक्स स्क्वायर बचेगा, जैसा कि ऊपर में दिख रहा है। क्लियर है। तो अब इससे आपका integration क्या हो जाएगा, तो I is equal to हो जाएगा फाइव वन से टू, ठीक है, और ये आपस में कैंसिल होगा तो सिर्फ हमको डी एक्स बचेगा और माइनस, फिर यहाँ पे फाइव को रहने दीजिए और ऊपर क्या है, ऊपर है मेरा फोर एक्स प्लस थ्री, ठीक है, और नीचे क्या आ रहा है, नीचे आ रहा है x square plus four x plus three d x, ठीक है, वन से टू। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम ना मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन से काम करेंगे, थोड़ा सा हम सिंपल सेटिंग करेंगे तो मेरा काम हो जाएगा। क्योंकि ये लीनियर बाई क्वाड्रेटिक फॉर्म है, बट मैंने आपको बोला था कि लीनियर बाई क्वाड्रेटिक हम लोग कोई फार्मूला वगैरह से या कोई पार्शियल फ्रैक्शन से नहीं करेंगे, सिंपल हम लोग यहाँ पे काम करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाह रहा हूँ ये कि अगर मैं यहाँ पे पुटअप करता हूँ क्या, x square plus four x plus three को, अगर मैं नीचे वाले को टी पुट करता हूँ तो इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, तो इसका डेरिवेटिव आएगा एक्स स्क्वायर का टू एक्स आ जाएगा और फोर एक्स से फोर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा d x is equal to d t. तो यहाँ से आप देखिए, अगर अब मैं टू को कॉमन ले लेता हूँ तो बचेगा क्या, x plus two d x बराबर क्या बचेगा, डी टी बाई टू बचेगा, ठीक है। अब ये मेरे को काम करना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये काम हम लोग कितने अच्छे से, कितना जल्दी कर पाएंगे, ठीक है, ओके। तो चलिए अब देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे मेरा क्या हो गया ये देख लेते हैं। चलो, तो अब ये जो मैंने किया है ना, इस, इस पर आपको कैसे बनेगा सो मैं आपको दिखाता हूँ। ये फाइव हो गया, डी एक्स का integration सिंपली एक्स होगा, लिमिट वन से टू माइनस। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सेटिंग करना पड़ेगा क्योंकि हमको चाहिए एक्स प्लस टू। देखो मेरा बाराती ये है, हाँ, हम अपने बाराती पे फोकस करेंगे, ठीक है, क्योंकि दूल्हा आप नीचे वाले को बना रहे हो तो डी डी एल टेक्निक लगाना है यहाँ पे मेरे को, तो मेरा बाराती ये होना चाहिए। कैसे होगा, आसानी के साथ में हो जाएगा, परेशान नहीं होना। देखिए मोहब्बत से काम कीजिए। यहाँ पे आप अलग अलग कीजिए, फाइव फोर जा क्या हो जाएगा जी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, ओके, वन से टू बच क्या रहा है ऊपर में, एक्स बच रहा है, ठीक है, ओके, और divided by x square plus four x plus three. अब आराम से काम करना है, ठीक है। सबसे पहले देखो हम आपको हम तरीका बताए थे कि ये आपको ये मिलाना है सबसे पहले कि हमको x चाहिए, तो x ले आए, यहाँ से फोर को मल्टीप्लाई कर दिए, थ्री को भी अलग कर देंगे तो फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, फाइव थ्री जब फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। वन से टू ऊपर में आ जाएगा आपका डी एक्स और नीचे में x square plus four x plus three. तो पहले देखो ऐसा करने में कोई दिक्कत नहीं है, हम सिंपली फोर एक्स को फाइव के साथ अलग किए हैं तो ट्वेंटी बाहर कर दिए, अंदर में एक्स लिए, ठीक है। तो ऐसा हम कर सकते हैं और आपको समझ में आ रहा होगा अगर आपने प्रैक्टिस अच्छी कर रखी होगी तो मैं कहाँ जा रहा हूँ, ठीक है, बल्कि कुछ लोगों ने तो कर ही लिया होगा। तो अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो गया मेरा five two minus one, upper limit minus lower limit, ठीक है, माइनस। अब देखो मैं यहाँ, मेरा यहाँ पे ट्वेंटी है, हाँ, वन से टू। अब मैं यहाँ पे सिंपली कर दे रहा हूँ x plus two minus two, ध्यान दीजिएगा क्यों ऐसा कर रहा हूँ, इसलिए कि भाई मेरा बाराती एक्स प्लस टू है, पहले भी मैंने आपको बोला। अब बिल्कुल हम ऐसा कर सकते हैं, तो नीचे क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा x square plus four x plus three हो जाएगा, ठीक है, माइनस फिफ्टीन वन से two d x by x square plus four x plus three, ठीक है जी। और आगे बढ़िए मोहब्बत से, तो फाइव, ये तो आपका फाइव ही बचा, माइनस ट्वेंटी। अब यहाँ पे इसको मैं पूरा अलग कर दे रहा हूँ x plus two d x को, ठीक है, यहाँ पे डी एक्स भी होगा ना, यस, तो x plus two d x को मैं अलग कर रहा हूँ, ठीक है, चूँकि ये मेरे काम का है, मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन से बन जाएगा। अब क्या होगा, तो माइनस ट्वेंटी और माइनस टू तो प्लस फोर्टी, ठीक है, तो प्लस फोर्टी वन से two d x by this, okay, और माइनस फिफ्टीन वन से two d x by d, मतलब दोनों सेम चीज़ है आप अगर देखिएगा तो, ठीक है। मतलब आप देखोगे तो यहाँ फोर्टी है माइनस फिफ्टीन है, दोनों का जो integration है वो सेम है, तो integration को अगर आप कॉमन लेंगे तो फोर्टी माइनस फिफ्टीन है, ट्वेंटी फाइव टाइम्स ये है आपका, ठीक है। अच्छा अब देखो ये पूरा सेटिंग ना एक ही बार हो सकता था, मैं यहाँ पर एक ही बार में कर सकता था, ठीक है, आ, तो वो भी आपका एक टेक्निक है, आप चाहो तो उसको एक बार में कर सकते हो, ठीक है, और चाहो तो अलग अलग करके भी ला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आपको यहाँ से देखो कितना बड़ा बेनिफिट हुआ है, अब आपका काम यहाँ पे काफ़ी ईजी हो गया, ठीक है। कैसे, ये तो मेरा फाइव है माइनस ट्वेंटी, ओके, ये है मेरा वन से टू, ऊपर में मेरा बन जाएगा डी टी, ठीक है जी, और नीचे मेरा बन जाएगा टी, क्योंकि हम लोग ये काम किए थे। अच्छा डी टी बाई टू बनता है, ये ध्यान देना है, डी टी बाई टू, और इसको आप टी पुटअप किए थे, पर जैसे ही टी में आएगा तो आपका लिमिट चेंज होगा, तो यहाँ पे लिमिट भी हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लिमिट भी कर लेते हैं ऐसे करके कि क्या वेन अगर t इक्वल टू मैं लेता हूँ lower limit one, sorry x का वैल्यू ना, माफ़ कीजिएगा, अगर मैं x इक्वल टू लेता हूँ वन, ठीक है, चलिए अगर मैं x इक्वल टू वन लेता हूँ तो देन तो t का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो t का वैल्यू आ जाएगा, यहाँ पे डालना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप x के प्लेस पे वन रखिए, ठीक है। तो वन प्लस फोर फाइव और प्लस थ्री एट, तो t का वैल्यू एट आ जा रहा है, ठीक है। और अगर मैं लेता हूँ अपर लिमिट, यानी x का लिमिट वैल्यू लेता हूँ मैं, अपर लिमिट क्या है, टू है ना, टू लेता हूँ तो t का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो यहाँ से टू आ जाए आपका t आ जाएगा, टू रखिए तो फोर और एट ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन। तो अब आपका जो लिमिट है वो एट से फिफ्टीन, लोअर लिमिट एट है, अपर लिमिट फिफ्टीन है। तो यहाँ पे आपको ये लिमिट चेंज करना होगा, जो कि यहाँ पे आप टी पुट कर रहे हो, तो ये मेरा आ जाएगा एट टू फिफ्टीन, ठीक है। चलो अब देखो ये फोर्टी है, ये माइनस फिफ्टीन है, तो ये सिंपली हमारा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव टाइम्स हो जाएगा one two two d x y. अब देखो ये पूरा क्वाड्रेटिक फॉर्म है, इसको आप ऐसे कर सकते हो एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इससे आपको ये पूरा टर्म मिल जाएगा x square plus four x, और प्लस फोर मिल रहा है जबकि प्लस थ्री ही दिया हुआ है, ठीक है। तो माइनस वन कर देते हैं, बैलेंस हो जाएगा जी, ओके। अब दोनों का फॉर्मूला होता है, जैसे ये हो गया आपका फाइव माइनस ये ट्वेंटी से टू कट कर दीजिएगा, टेन बचेगा, डी टी बाई टी का लॉग टी होता है, लिमिट डाल दीजिए eight to fifteen, okay, plus twenty five. यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करेंगे x square minus a square का, तो क्या होता है वन बाई टू ए होता है, तो टू इंटू वन, ठीक है, लॉग एक्स माइनस ए, तो एक्स प्लस टू, एक्स के जगह पे एक्स प्लस टू है, माइनस वन, और ऊपर नीचे में हो जाएगा एक्स प्लस ए, ठीक है। तो ये ये पूरा, अब इसमें आपको वैल्यू डालना है क्या, वन से टू, क्लियर है। तो ये सारा वैल्यू पुटअप कर दीजिए, ठीक है, और बिल्कुल आसानी के साथ में आपका आंसर आएगा। इसी तरीके से काम करना है, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बिल्कुल मोहब्बत से आपको इस तरह का क्वेश्चन बन जाएगा जी, ठीक है। चलिए वैल्यू डाल के देख लीजिए क्या आता है। तो यहाँ पे देखो वैल्यू मेरा आ रहा है five minus ten log fifteen minus log eight, मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ क्या, लॉग फिफ्टीन बाई एट लिख दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए plus twenty five by two यहाँ पे कर देते हैं, और यहाँ भी वैल्यू डालेंगे तो क्या आएगा, तो देखिए वैल्यू डालिएगा पहले टू, तो ये वन है, ठीक है, तो आपका हो जा रहा है लॉग, यहाँ पे आ जाएगा आपका फोर माइनस वन थ्री, और यहाँ पे हो जाएगा मेरा टू प्लस थ्री फाइव, तो थ्री बाई फाइव आएगा, ओके, और माइनस फिर आपका यहाँ पे लोअर लिमिट डालोगे तो तो टू और टू बाई फाइव आ रहा है, ठीक है जी। अच्छा टू टू फोर फाइव, अच्छा यहाँ नीचे टू बाई फोर आ रहा है, वन डालेंगे तो ऊपर में तो टू आएगा और नीचे में क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और टू डाल रहे हैं तो ऊपर में आ रहा है मेरा थ्री और नीचे में आ जा रहा है मेरा फाइव, ठीक है। तो ये तो सिंपल बस यहाँ पे आपको वैल्यूज़ डालना है, और वैल्यूज़ डालने के बाद आपको यहाँ पे दिखने लगेगा कि आपको यहाँ पे कैसे करना है, क्लियर है, ठीक है। तो चलिए अब हमको सारा काम लगभग हो गया है, ओके।
तो देख लेते हैं क्या आंसर आ रहा है। तो मेरा यहाँ पे आंसर आ जाएगा फाइव माइनस, अब यहाँ पे देखिए टेन है और लॉग जो है फिफ्टीन बाई एट बच रहा है मेरा, ठीक है, ओके फिफ्टीन बाई एट और plus twenty five by two. यहाँ पे आप देखेंगे तो log u minus log v है, चाहे तो आप लॉग you by we कर सकते हैं, तो आपका आ जाएगा log three by five divided by one by two, ठीक है, क्योंकि आपका टू बाई फोर क्या है, वन बाई टू है। तो जो मेरा वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है five minus ten log fifteen by eight plus twenty five by two log three by ten, ठीक है, इस तरह से आपका ये आंसर आ गया। अच्छा, इसको लेकिन ना एक और टेक्निक से भी हम लोग बता बना सकते हैं, तो मैं उससे भी आपको डिस्कस कर देता हूँ कि देखो ये क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा अच्छा है, तो प्रैक्टिस का पर्पस था हम लोगों का कि हम लोग इसको पहले भी बहुत सा किए हैं, तो लीनियर बाई क्वाड्रेटिक फॉर्म को डील करने का बहुत सा तरीका होता है, जैसे एक पार्शियल फ्रैक्शन से भी आप इसको बना सकते हो। तो चलो इससे भी देखते हैं, कुछ सीखने के लिए आपको मिलेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ सेकेंड मेथड की, ओके। तो सेकेंड मेथड में आप कहाँ से चलेंगे मैं ये बता देता हूँ। तो यहाँ तक तो हम लोग आएंगे ही, ओके, इस इक्वेशन पर तो हम आएंगे, यहाँ से हम आगे बढ़ने वाले हैं। तो अगर मेरे को यहाँ से आगे बढ़ना पड़े तो यहाँ पे आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो पहले ये लाइन आप लिखिए, तो हम लोग यहाँ पे तो आ जाएंगे, आ, क्या integration I is equal to क्या आ गया था, five d x, okay, one two two, और माइनस ऊपर में आया था कितना जी, फोर एक्स प्लस थ्री ना, और नीचे क्या था, नीचे था हमारा x square plus four x plus three है, okay, one two two d x, यहाँ तक हम लोग पहुँचे थे, ओके। इस स्टेज तक आप आ जाइएगा। अब यहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, अच्छा यहाँ पे फाइव का मल्टीप्लिकेशन देखिएगा, ठीक है, तो ये भी आपका फाइव है। अब देखो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, तो यहाँ तो पहले आपका ये वैल्यू फाइव ही हो जाएगा, okay, five two minus one minus, इसको देखो यहाँ पे हम पार्शियल फ्रैक्शन करके बना सकते हैं, तो इसको हम यहाँ पे ले रहे हैं I one, ठीक है, और इस I one का वैल्यू हम अलग से निकालते हैं वेयर, तो I one के लिए हम अलग से काम करेंगे। तो जहाँ हम I one किसको लिए हैं, तो I one हम लिए हैं one two two four x plus three divided by x square plus four x plus three को, ठीक है। आप अच्छे से देखिएगा तो ये एक्चुअली इस तरह का है, one two two four x plus three d x, और नीचे में है मेरा, इसका अगर हम फैक्टर कर दें तो ये एक्स प्लस वन है और एक्स प्लस टू है, ठीक है, क्लियर है। X plus one x plus three होगा तब इसका फैक्टर आएगा ना, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वही होगा। तो यहाँ पे मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ बाई पार्शियल फ्रैक्शन, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या, a by x plus one और plus b by x plus three, ठीक है, क्लियर। तो आपको तरीका पता है कि चूंकि मैं ये जो पूरा मेरा यहाँ पे जो फंक्शन है, ठीक है, इस फंक्शन के बदले मैंने ये लिया है पार्शियल फ्रैक्शन, तो डेफिनेटली डेफिनेट सा बात है कि हम इसका एलसीएम लेंगे तो वही आएगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकता हूँ क्या कि वेयर क्या एलसीएम लीजिए तो a into x plus three, ठीक है, plus b into x plus one, ये जो पूरा वैल्यू है ये जो पूरा वैल्यू है वो क्या होगा, वो डेफिनेटली फोर एक्स प्लस थ्री के बराबर होगा, क्योंकि जब आप एलसीएम लोगे तो नीचे वाला नीचे वाला आ जाएगा एलसीएम लेने से, ठीक है। जब आप इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो आपको वही आएगा जो कि यहाँ पे डिनोमिनेटर में है, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो इसका मतलब न्यूमरेटर जो है ए इंटू दिस और बी इंटू दिस, ये क्या होना चाहिए, फोर एक्स प्लस थ्री के बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो ये हम लोग डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है, पार्शियल फ्रैक्शन के कॉन्सेप्ट से। और देखो मैंने इसमें आपको माहिर बनाया है, ठीक है, तो इसलिए बच्चा मत बनिएगा, आई होप इसको आप समझ रहे हैं। अब यहाँ पे हम लोग कैसे निकालते हैं, तो हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे जीरोज़, ये भी आपको पता है। जीरोज़ क्या है, एक तो आपका माइनस थ्री है और एक आपका माइनस वन है, ठीक है। तो अगर मैं x equal to minus three put करता हूँ तो इससे क्या होगा, इससे आपको b मिलेगा, क्योंकि ये वाला तो जीरो हो जाएगा, तो b आपको मिलेगा माइनस थ्री प्लस वन यानी यानी माइनस टू, और इधर हो जाएगा मेरा माइनस ट्वेल्व प्लस थ्री यानी माइनस नाइन हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो b का वैल्यू यहाँ से देखो आ जा रहा है क्या, नाइन बाई टू, एक बार में आ गया, ओके। इसी तरीके से a का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो अब मैं पुट करूँगा x is equal to minus one, तो अगर मैं माइनस वन पुट करता हूँ तो अब आपका ये b वाला जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो ये बचेगा, यानी a इंटू क्या बचेगा जी, टू बचेगा यहाँ पे, और इधर माइनस वन डालेंगे तो माइनस फोर प्लस थ्री आपको माइनस वन बचेगा, यानी a का वैल्यू क्या आ रहा है, माइनस वन बाई टू, ठीक है। तो b का वैल्यू देखो नाइन बाई टू आ गया इस तरीके से, और a का वैल्यू क्या आ गया हम लोगों का, माइनस वन बाई टू आ गया, ठीक है, क्लियर। अच्छा अब देखो, अब कुछ करना नहीं है आपको, बिल्कुल मोहब्बत से यहाँ पे काम होगा। देखिए अब क्या कीजिए कि ये क्या हो जाएगा, अच्छा वो हाँ, ये आई वन का वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे वैल्यू डाल देता हूँ, इसको आप रख देना इधर ब्रैकेट में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वैल्यू निकालूंगा क्या, वन टू टू, ए आपका हो गया क्या माइनस वन बाई टू, तो माइनस वन बाई टू को अपने बाहर कर देते हैं, ठीक है, तो हो जाएगा d x by x plus one, okay, और प्लस फिर हम लोग बी को भी बाहर करते हैं, बी नाइन बाई टू है, ओके, तो नाइन बाई टू को बाहर कर दीजिए तो हो जाएगा d x by x plus three, ये भी आपका क्या वन से टू, क्लियर है जी, ठीक है। चलो अब देखिए यहाँ पे, अब हम लोग यहाँ पे ये देखते हैं कि ये आपका माइनस वन बाई टू है और इसका integration क्या हो जाएगा, लॉग एक्स प्लस वन होगा, ठीक है, और लिमिट आपको वही डालना है वन से two, plus nine by two इसका आपका हो जाएगा लॉग एक्स प्लस थ्री, ठीक है, इसका भी लिमिट डालना है मेरे को वन से टू, वैल्यू डाली तो क्या आ जाएगा, तो माइनस वन बाई टू ये आपका आ जाएगा, टू डालेंगे तो हो जाएगा लॉग थ्री और माइनस क्या हो जाएगा जी, लॉग टू हो जाएगा, ठीक है, प्लस नाइन बाई टू ये आपका हो जाएगा लॉग टू डालेंगे तो लॉग फाइव हो जाएगा और वन डालेंगे तो लॉग फोर हो जाएगा, ठीक है, लॉग फाइव आएगा यहाँ पे, क्या आ जाएगा लॉग फाइव क्या कर रहे हैं, लॉग तो लिख दिया है ना हम लोगों ने, ऐसे यहाँ पर लिखेंगे हम लोग क्या, log five minus log four, clear है। चलो तो अब देखो ये पूरा वैल्यू आपको मिल जा रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो मेरा वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है minus one by two log three by two, ठीक है, और plus nine by two log five by four. तो ये मेरा देखो I one का वैल्यू आ गया, ठीक है। इस I one को उठा करके वहाँ पे डाल देते हैं, तो चलिए डालेंगे तो हमारा क्या क्या हो जाएगा देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आया था ना आपका, तो देयरफॉर आपका आई क्या आ जाएगा, यहाँ यहीं पे मैं कर लेता हूँ, यस यहाँ पे चलिए। तो देयरफॉर देखिए यहाँ से देयरफॉर इसको लास्ट में लिखिएगा, आई क्या आ जाएगा, इसको आप चाहो तो इक्वेशन वन ले लो, क्योंकि यही आपका आई था ना integration. मेरा आई आ जा रहा है five into one five minus five into I one, तो I one का जो वैल्यू आया है वो पूरा यहाँ पे लिख दीजिए। तो ये minus one by two log three by two आया है जी, ठीक है, minus one by two log three by two आया है, ठीक है, और क्या आया है, और आया है आपका nine by two log five by four, ठीक है, क्या आया है plus nine by two plus nine by two log five by four ये आया है, ओके। तो अगर आप देखोगे तो वैल्यू क्या आएगा, तो वैल्यू आ जाएगा यहाँ पे फाइव प्लस यहाँ पे हो जाएगा five by two log three by two, okay, और यहाँ पे हो जाएगा minus forty five by two log five by four हो जाएगा। क्लियर है। तो आपको देखो यहाँ पे ये वैल्यू बच रहा है, ठीक है। अच्छा अब ये है ना कि कुछ बच्चे लोग कहेंगे कि सर ये यहाँ पे ये आंसर आया और ऊपर में जो हम लोग मेथड पे बात की थे उससे देखो यहीं पे आंसर है, दोनों आंसर को, को, को कंपेयर करते हैं तो वहाँ पे ये आंसर आया था, ठीक है। तो क्या ये दोनों आंसर बराबर होगा? तो बिल्कुल बराबर होगा। देखिए पहले तो ये लॉग वैल्यू है और याद रखिए कि ये आपका यहाँ पे लॉग थ्री बाई टू है, लॉग फाइव बाई फोर है, तो ये फाइव बाई फोर को भी मैं टू में बदल सकता हूँ, ठीक है। तो ये मोटा मोटी आपका log three log two log five में आएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे भी मैं ऊपर में फाइव इंटू थ्री या नीचे में टू कर दूंगा तो ये भी आपका लॉग फाइव लॉग थ्री और लॉग टू में आएगा। आप एक्सपेंड करेंगे बिल्कुल दोनों सेम आंसर आएगा, ठीक है। तो चूंकि दोनों का अप्रोच अलग अलग था इसलिए लॉग का जो फ्रैक्शन बना है वो अलग अलग बना है, बट ओवरऑल आप जब लॉगरिथम टेबल का यूज़ करेंगे और वैल्यू निकालेंगे तो दोनों का सेम वैल्यू आएगा, उस पर आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ठीक है। बस मैंने आप, आपको एक टेक्निक बता दिया कि आप चाहे तो पार्शियल फ्रैक्शन से बना लोगे और चाहोगे तो इस तरह से सिंपल सेटअप करोगे तो भी आपका बन जाएगा। तो ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है तो उसमें थोड़ा दिल लगाना पड़ता है, ठीक है, बट ये सब भी आपको अच्छे से सीख लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो एक अच्छा क्वेश्चन था, उसके बाद तो अब लगता है ये आसान ही क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखो अगेन, अब तो ये काफ़ी सिंपल है, जैसे सिंपल integration है, टू कांस्टेंट होगा, सेक स्क्वायर एक्स का integration क्या होगा जी, टेन एक्स होगा, ओके, प्लस एक्स क्यूब का integration क्या हो जाएगा, एक्स फोर बाई फोर होगा, प्लस टू का integration क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है।
तो अब इसमें लिमिट डाल दो जीरो से पाई बाई फोर। ओके, पहले अपर लिमिट डालते हैं तो two, okay, tan pi by four तो वन हो जाएगा, प्लस यहाँ पे लिखोगे आप क्या, पाई का पावर फोर और बाई फोर का पावर फाइव हो जाएगा, चूँकि नीचे भी एक फोर है ना, और plus two into pi by four यानी पाई बाई टू आ जाएगा। तो ये अपर लिमिट हो गया, ठीक है। लोअर लिमिट डालेंगे तो सारा ही जीरो आएगा, चूँकि टेन जीरो जीरो है, ये भी जीरो है, यही आपका आंसर हो गया, क्योंकि लोअर लिमिट आपको सब जीरो आ जाएगा। ओके, तो फाइनली क्या आंसर हो जाएगा, टू पाई का पावर फोर बाई फोर का पावर फाइव और प्लस पाई बाई टू, ऐसे ही आप छोड़ दोगे तो आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए इसी तरीके से अब आप देखो क्वेश्चन नंबर एटीन देखो, एटीन क्या है, तो एटीन आप देखेंगे तो यहाँ पे sine square x by two है minus cos square x by two है, ठीक है। तो इसको देखो, इसको मैं सिंपली ये लिख सकता हूँ ना, क्या, minus of cos x d x, क्या लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं आप बोलिएगा तो। क्यों बोलिएगा, इसलिए तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला ये होता है कि कॉस एक्स को हम लोग लिखते हैं क्या, cos square x by two minus sine square x by two. Okay, तो यहाँ पे अगर आप माइनस को कॉमन लेंगे तो एग्जैक्टली यही चीज़ आ जाएगा। सो माइनस कॉस एक्स लिख दिया। अब आप माइनस को बाहर करो, कॉस का integration क्या होता है, साइन एक्स होता है, ठीक है, जीरो से पाई, तो लिमिट डालेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन पाई हो जाएगा और माइनस साइन जीरो। अगेन देखो साइन पाई भी जीरो होता है, साइन जीरो भी जीरो होता है, इसका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है। तो बिल्कुल इस तरह का क्वेश्चन अब आपके लिए ईजी है, आप देखिए और बनाते जाइए। अब यहाँ पे देखो नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, six x plus three by this है। यहाँ पे भी अगेन क्या कर सकते हैं, तो मोहब्बत से चाहो तो आप अलग अलग कर दो, जैसे जीरो से टू, ओके, सिक्स एक्स को मैं अलग कर रहा हूँ, बट मैं चलो सिक्स को अलग कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्स डी एक्स ऊपर में आएगा, नीचे में क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है, प्लस थ्री के साथ अलग करेंगे तो हो जाएगा d x by x square plus four, ये भी आपका जीरो से टू। अब दोनों का integration इजी है, ठीक है। सिक्स तो आपका सिक्स है, यहाँ पे नीचे में देखो इसको अगर मैं टी पुट करता हूँ, टी, तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, डी टी बाई टू हो जाएगा, ठीक है, बहुत पहले पढ़ चुके हैं हम लोग। तो d t by two, two t आएगा और लिमिट क्या आ जाएगा जी, तो यहाँ पे आपको लिखना होगा ये बात कि वेयर टी मेरा क्या है, टी है मेरा एक्स स्क्वायर प्लस फोर, इसको हम लोग टी पुट किए हैं, ठीक है। इसको अगर हम टी पुट करते हैं और एक्स अगर जीरो है, एक्स अगर मेरा जीरो है, ठीक है, when x zero, x zero होगा तो टी का वैल्यू क्या आएगा, तो टी आपका सिंपली फोर होगा, ठीक है। और एक्स अगर मेरा टू है अपर लिमिट, तो मेरा टी क्या आ जाएगा, तो मेरा टी आ जाएगा फोर फोर एट, यानी इसका जो लिमिट है वो फोर से एट जाएगा, ठीक है। ओके, अब देखो यहाँ से टू से आपका ये अच्छा आगे बढ़ जाते हैं, प्लस इसको कैसे करेंगे, तो ये थ्री है, यहाँ पे जीरो से टू, ये फॉर्मूला पूरा आप ऐसे चाहो तो बिठा लो, d x by x square plus two का स्क्वायर, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे ये थ्री हो जाएगा, D D T by T आपका लॉग टी होगा, लिमिट आपका एट से फोर और प्लस थ्री, इसका फॉर्मूला क्या होता है वन बाई ए यानी one by two tan inverse x by a यानी एक्स बाई टू, ठीक है। और लिमिट क्या है, तो लिमिट आपको डालना है जीरो से टू। चलिए तो यहाँ पे आपका आ जाएगा three log eight by four होगा तो यानी वन बाई टू, ठीक है, लिमिट डालने से, और प्लस यहाँ पे आपका हो जाएगा थ्री बाई टू, और सिर्फ अपर लिमिट डालेंगे क्योंकि लोअर लिमिट पे तो जीरो हो जाएगा, टेन इनवर्स जीरो जीरो होता है, तो अपर लिमिट डालेंगे तो टू बाई टू यानी टेन इनवर्स वन आएगा, और टेन इनवर्स वन का वैल्यू क्या होता है पाई बाई फोर होता है, ठीक है। तो यही आपका आंसर हो गया। लॉग वन बाई टू को आप माइनस लॉग टू लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। प्लस क्या हो जाएगा pi three pi by eight हो जाएगा। क्लियर है। देखिए लॉग वन बाई टू को log one minus log two लिखेंगे, ठीक है, और लॉग वन जीरो होता है तो आपका सिर्फ माइनस लॉग टू बचेगा। तो इस तरह का, का सोल्यूशन आप काफ़ी ईजिली कर पाएंगे, और चाहें तो आप यहाँ पे भी आंसर छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है। क्लियर है। तो इस तरीके से बनाना है, बिल्कुल मोहब्बत से बनेगा। अच्छा यहाँ पे कुछ लगता है मिस्टेक ही हुआ ना, ये ऊपर में देखो, ऊपर में एट है, यहाँ पे देखना होगा, और नीचे में फोर है, तो एट बाई फोर तो डायरेक्ट टू ही आएगा ना, लॉग टू आ जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट आपका ये लॉग टू होगा, ठीक है, तब तो यही रहेगा। तो ये आपका आंसर हो गया। तो देखो काफ़ी सिंपल बनेगा, सिर्फ आपको सिंपली सेपरेट कर देना है, कहाँ पे पुटअप करना है सो देखना है, कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा सो देखना है, तो ओवरऑल आपके लिए मुश्किल नहीं होगा। ट्वेंटी नंबर फिर इसका प्रैक्टिस करो, ठीक है। एक्स ई एक्स यहाँ पे पार्ट्स अप्लाई कर दो, तो पार्ट्स अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो पहले तो आप देखिए पार्ट्स अप्लाई करेंगे तो एक्स ई एक्स में ये यू होगा, ये भी होगा, ठीक है। तो यू को बाहर करते हैं, भी का integration करेंगे तो ई एक्स का ई एक्स आएगा माइनस, फिर आप एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो वन और ई एक्स का integration करेंगे तो ई एक्स ही आएगा, ठीक है। इस पूरे में हमको लिमिट डालना होगा क्या, जीरो से वन, क्लियर है। और plus sine pi by four, sine x का क्या होता है, कॉस एक्स होता है, तो यहाँ पे cos pi x by four आएगा और डिवाइडेड बाई जो आपका कांस्टेंट है पाई बाई फोर वो भी आएगा, ठीक है। बट साइन का integration माइनस में होता है, ध्यान दीजिएगा, तो माइनस में आएगा और लिमिट डालना होगा आपको क्या, जीरो टू वन, क्लियर है। तो अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपका आ गया एक्स ई एक्स और यहाँ पे फिर ई एक्स बच रहा है, ई एक्स का integration अगेन ई एक्स होगा, तो ये आपका ये आ गया जीरो टू वन, ओके। और प्लस यहाँ पे हम लोग लिख देंगे, माइनस कर देंगे फोर बाई पाई और लिमिट डालते हैं तो क्या हो जाएगा जी, पहले वन डालेंगे तो आपका हो जाएगा कॉस पाई बाई फोर और फिर जीरो डालेंगे तो हो जाएगा कॉस जीरो। तो वैल्यू क्या आएगा, तो देखो वैल्यू आज आप, आपका आ जाएगा, वन को पुटअप कीजिएगा तो अच्छा यहाँ पे इसको कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, एक्स माइनस वन बचेगा। तो अब इस पर लिमिट डाल देंगे हम लोग क्या, जीरो टू वन माइनस यहाँ पे फोर बाई पाई है, कॉस पाई बाई फोर आपका root one by root two होता है, क्या होता है जी, one by root two, cos forty five कितना होता है, वन बाई रूट टू होता है, कॉस जीरो क्या होता है, वन होता है, ठीक है।
तो सिर्फ देखो वैल्यू का प्रैक्टिस करना है, ऐसा नहीं कि इस तरह का वैल्यू आ रहा है तो आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो देख लीजिए सोल्व करके क्या आ जाता है। तो वन डालेंगे तो सारा जीरो हो जाएगा, और जीरो डालेंगे तो क्या होगा, ई का पावर जीरो और जीरो माइनस वन, ठीक है। क्योंकि वन से तो आपका सब जीरो हो जा रहा है, यहाँ पे आपका जीरो आ जाएगा सब जीरो हो जाएगा, तो ऐसे आ गया माइनस, यहाँ पे हम लोगों का क्या है फोर बाई पाई है, ठीक है, और यहाँ पे आपका वैल्यू आ रहा है one by root two minus one, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे ई का पावर जीरो वन होता है तो ये आपका वन हो गया, माइनस यहाँ पे आप four by pi root two लिख दो, ओके, और प्लस कर दो फोर बाई पाई, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मोहब्बत से बनेगा। इसी तरीके से आपको इसको बनाने का कोशिश करना है। क्लियर है जी। चलिए अब देखिए यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो काफ़ी सिंपल होता है, जिसे बोलता है इसका integration क्या होगा। तो ये जो अंतर में इंटीग्रैंड है इसका सिंपली integration क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है, ठीक है। आपको लिमिट इसमें डाल देना है, तो लिमिट डालिएगा तो अपर लिमिट में आपका ये आ जाएगा टेन इनवर्स रूट थ्री, और लोअर लिमिट डालेंगे तो हो जाएगा टेन इनवर्स वन, ठीक है। अब देखो टेन इनवर्स रूट थ्री क्या होता है, तो ये होता है हम लोगों का पाई बाई थ्री यानी सिक्सटी डिग्री। वन क्या होता है, ये होता है हमारा पाई बाई फोर। क्लियर है। ये सब वैल्यू आप इनवर्स फंक्शन में पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे आप अगर एलसीएम लोगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर पाई और माइनस थ्री पाई, तो सिंपली देखो पाई बाई ट्वेल्व जो है इसका आंसर आ रहा है। So correct option is two D. तो काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे भी आप देखोगे तो फार्मूला बेस्ड है, आप बस फार्मूला अप्लाई कीजिए, आपका मोहब्बत से बन जाएगा। क्या है जी, अंदर में है मेरा डी एक्स बाई, ऐसे लिख दो टू का स्क्वायर प्लस थ्री एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं इसको ऐसा, ठीक है। ये फार्मूला में चला गया, क्या होता है वन बाई ए यानी one by two, A two है आपका, tan inverse x by a, तो एक्स आपका थ्री एक्स है और ए है मेरा टू, ठीक है। और चूंकि एक्स के साथ में थ्री का मल्टीप्लिकेशन है तो वन बाई थ्री भी लगेगा। अब इसमें हमको वैल्यू डालना है क्या, लिमिट डालना है जीरो से टू बाई थ्री, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तो ये हो गया वन बाई सिक्स बाहर में, अंदर देखिए अगर मैं टू बाई थ्री डालता हूँ तो थ्री बाई टू है यहाँ पे, आ, और टू बाई थ्री डालेंगे तो क्या आ जाएगा, वन आएगा सिंपली, क्योंकि टू से टू और थ्री से थ्री कट जाएगा, और माइनस नीचे का डालेंगे तो टेन इनवर्स जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो आपका जीरो होता है, ये तो ख़त्म हो गया, तो बचा ये, तो यहाँ पे वन बाई सिक्स और टेन इनवर्स वन क्या होता है, पाई बाई फोर होता है। तो यहाँ पे आपका पाई और नीचे में आपका सिक्स ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो पाई बाई ट्वेंटी फोर आ रहा है, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। इस तरीके से आपको बनाना है। देखो बस सिंपल प्रैक्टिस था, मैंने पहले भी कहा था, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने इंडेफिनिट integration सही सही पढ़ा होगा तो यहाँ पे हम लोगों को लोगों ने कुछ नया काम नहीं किया है, जस्ट हम लोग हम लोगों ने लिमिट को पुटअप करने सीखा है, ठीक है। वरना जो डेफिनेट integration का प्रॉपर्टी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट प्रैक्टिस आप लोगों का अच्छा खासा हो गया होगा, आई होप काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला होगा यहाँ से। अच्छा लगा होगा लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं सब्सक्राइब करके रखिए। वन टू वन सारा हम लोग कंटेंट पढ़ रहे हैं, थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए। integration देखिए calculus का ब्यूटी है, ये अगर आपका अच्छा हो गया तो डेफिनेटली आपका मैथ्स अच्छा हो जाएगा, ठीक है। पढ़ते रहिए। Thank you very much.